जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, सूर्य के धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करने को मकर संक्रांति कहते हैं। इस दिन से ही सूर्य उत्तरायण होना शुरू हो जाते हैं। माना जाता है कि इस दिन सूर्य अपने पुत्र शनिदेव से नाराजगी भुलाकर उनके घर मिलने गए थे। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन पवित्र नदी में स्नान, दान, पूजा आदि करने से व्यक्ति का पुण्य प्रभाव हजार गुना बढ़ जाता है। दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन गरीबों और ज़रूरतमंदों को दान देना बेहद ही पुण्यकारी माना गया है। इस दिन खिचड़ी का दान देना विशेष फलदायी माना गया है। इसके साथ ही इस दिन तिल का दान जरूर करना चाहिए। तिल का दान करने से शनि दोषों से मुक्ति तो मिलती है, इसके साथ ही राहु केतु के बुरे प्रभाव भी नष्ट हो जाते हैं। संक्रांति के दिन तिल का दान करने से काल सर्पयोग, साढ़े साती, ढैया और पितृदोष आदि से भी छुटकारा मिल जाता है। दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन स्नान के बाद भगवान suryadev की पूजा जरूर करनी चाहिए। दोस्तों, इस दिन suryadev को प्रसन्न करने पर विशेष फल मिलता है और भगवान suryadev को प्रसन्न करने के उपाय करने से व्यक्ति के किस्मत के बंद दरवाजे भी खुल जाते हैं। तो इसलिए इस दिन का लाभ अवश्य उठाएं। इस दिन किए गए उपाय आपको कई गुना फल प्रदान करते हैं। दोस्तों, मकर संक्रांति को सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करें और स्नान करने के बाद उगते हुए सूर्य को तांबे के लोटे से अर्घ दें। आप इस लोटे के जल में कुमकुम, अक्षत, तिल, लाल फूल और गुड़ अवश्य मिला लें और अर्घ देते समय ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें। इस प्रकार सूर्य को अर्घ देने से आपके मन की हर इच्छा अवश्य ही पूरी होगी। इसके अलावा आप मकर संक्रांति के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके पूर्व दिशा की ओर मुख करके कुश के आसन पर बैठ जाएं और एक रुद्राक्ष की माला ले लें और उससे ओम आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात् मंत्र का जाप करें। आप कम से कम इस मंत्र का पांच माला जाप अवश्य करें। इस प्रकार मंत्र जाप करने से जीवन की हर परेशानी का अंत होगा। यदि आप इस मंत्र का जाप प्रत्येक रविवार करेंगे तो आपको जल्द ही लाभ मिलेगा।
इसके अलावा आप सूर्य को प्रसन्न करने के लिए ये उपाय भी कर सकते हैं। इसके लिए आप मकर संक्रांति पर गुड़ एवं कच्चे चावल किसी बहते हुए जल में प्रवाहित करें। ऐसा करना शुभ होता है। दोस्तों, अगर आप suryadev की कृपा चाहते हैं तो इस दिन चावल में गुड़ और दूध मिलाकर खाना चाहिए। ये उपाय करने से भी suryadev जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं। आपको बता दें कि मकर संक्रांति के दिन दान का विशेष महत्व होता है। इस दिन किए गए दान का पुण्य सौ गुना प्राप्त होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका भाग्य आपका साथ दे तो इस दिन कंबल, गर्म वस्त्र, घी, दाल चावल की कच्ची खिचड़ी आदि का दान जरूर करें। गरीबों को भोजन करवाएं। इससे आपकी जो भी मनोकामना होगी वो जल्द पूरी होगी। दोस्तों, ज्योतिष के अनुसार तांबा सूर्य की धातु है, इसलिए मकर संक्रांति के दिन तांबे का सिक्का या तांबे का चकोर टुकड़ा बहते हुए जल में प्रवाहित करें। ऐसा करने से कुंडली में सूर्य की स्थिति यदि कमजोर है तो वह स्ट्रांग होगी और आपको जीवन में सफलता मिलेगी। दोस्तों, यदि आपकी कोई खास मनोकामना है जो आप पूरी करना चाहते हैं तो इस उपाय को आजमा सकते हैं। इसके लिए आप मकर संक्रांति के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करें और पूर्व दिशा में मुख करके उसके आसन पर बैठ जाएं। अब सबसे पहले एक पटे पर सफ़ेद रंग का वस्त्र बिछा लें और उसके ऊपर suryadev का चित्र या फोटो या कोई प्रतिमा हो वह स्थापित कर दें, या आप सूर्य के यंत्र का भी स्थापना कर सकते हैं। इसके बाद आप suryadev की विधिवत पूजा करें और गुड़ का भोग लगाएं। पूजा में लाल रंग का फूल अर्पित करें। इसके बाद आप लाल चंदन की माला से ओम भास्कराय नमः मंत्र का जाप करें। आप कम से कम पांच माला जाप जरूर करें। इस उपाय को करके आप सूर्य भगवान की कृपा पा सकते हैं और कुंडली में सूर्य दोष का प्रभाव कम हो जाएगा और जीवन में धन, मान सम्मान, प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।